गुट मॉर्निंग बच्चो अब हम नमबर टू के बारे में जानेंगे तहलते हुए भोलाने एक जील में बदकों को तैरते हुए देखा पहले उसे एक बदक दिखाई दी फिर उसे दूसरी बदक दिखाई दी एक दो हाँ उसे दो बदक पानी में तैरते हुए दिखाई दी थी अब हम टू कैसे लिखेंगे आपको पता है ये बिलकुल बदक की तरह ही दिखते हैं देखिए आपको वो स्लीपिंग लाइन याद है और वो स्लैंटिंग लाइन जो आगे की और जुकी हुई थी यानि की forward स्लैंटिंग लाइन और क्या आपको वो कर्व याद है जो कर्व पीछे की और देखता है यानि की backward का दो लिखने के लिए हम इन सब का इस्तमाल करेंगे तो चलिए अब हम two लिखते हैं, यानि की दो पहले एक backward curve, एक छोटी सी slanting line और फिर एक sleeping line हाँ, हमने two बना लिया तो याद रखिए कि बतक भी two की तरह ही दिखाई देती है चलिए अब हम two को अपनी notebook में लिखते हैं इसके लिए हम तीन dots बनाएंगे एक उपर की line में, एक नीचे की line में और एक बीच में पर थोड़ा आगे सबसे पहले हम एक curve बनाएंगे backward curve, फिर एक slanting line और आखिर में एक sleeping line देखे, हमने dot की मदद से अपना number two बना लिया one, two, two बदक अब हम two लिखते हैं सबसे पहले एक curve, फिर एक slanting line और आखिर में एक sleeping line और ये बन गया number two इसी तरह one apple, two apple सबसे पहले curve, backward वाला फिर slanting line और आखिर में sleeping line तो ये था number two आज के लिए बस इतना ही, बाई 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 बच्चो